Hello everyone, welcome to my channel. आज हम class10th term second chapter 13 surface area and volume का Introduction करेंगे, ठीक है। आज स्पेशली इस चैप्टर का हम Introduction पार्ट समझाएँगे। देखिए, आपने Surface Area and Volume तो ऑलरेडी पढ़ा हुआ है नाइन्थ क्लास में, तो इसमें बेसिकली नई चीजें इस चैप्टर में हमारा बेसिकली नई चीजें आएँगी, जैसे कि फ्रस्टम हो गया, Volume हो गया, और इसमें हमारे कॉम्बिनेशंस आएँगे, क्वेश्चन बेस होंगे जो हमारे, वो कॉम्बिनेशन होंगे टू सरफेसेस के। तो देखिए, पहले जान लेते हैं Surface Area क्या होता है। तो Surface Area क्या होता है? देखिए, Surface Area, Surface Area simply क्या होता है? अगर देखिए, अगर हमने लिया है एक क्यूबाइड, ये हमारा एक तरह से एक क्यूबाइड है, तो सर्फ, Surface Area मीन्स होता है कि how much area occupied this cuboid, तो मतलब कितना एरिया इस क्यूबाइड ने यहाँ ऑक्यूपाइड किया, यानी आउटसाइड एरिया। सिंपली अगर कोई भी हम एक क्यूबाइडल शेप की कोई भी एक फिगर रख लें तो हम कहेंगे कि उसने यहाँ पर कितना एरिया कवर किया है, मतलब कितना टोटल एरिया कवर किया है, तो उसको हम बोलते हैं उसका Surface Area. सिंपल सा है, ठीक है। Surface Area के साथ एक हमारी आ जाती है दूसरी कर्व Surface Area. आपने ये भी सीखा होगा कर्व Surface Area. तो कर्व Surface Area में क्या होता है सिंपली, देखिए ये था टोटल Surface Area, यानी Surface Area या Surface Area या फिर कह सकते हैं टोटल Surface Area सेम है, ठीक है। इसे टोटल भी बोलते हैं और Surface Area भी बोलते हैं। तो Surface Area में तो हमने कहा था कि पूरा कितना ऑक्यूपाई कर रहा है उस चीज को बोला। कर्व Surface Area होता है, कर्व Surface Area में हम उसका ऊपर का पार्ट यानी top part and bottom part को हटा के बोलते हैं कि कितना एरिया है। देखो जैसे बेसिकली लेते हैं, ये हमारे पास एक सिलेंडर है, ठीक है, ये हमारा एक सिलेंडर है। सिलेंडर का हमने ये ऊपर वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट हटा दिया, ये और ये पार्ट हटा दिया, जो बीच का पार्ट बचा है हमारा, जो बीच का पार्ट बचा है उस बीच के पार्ट का एरिया कितना कवर कर रहा है वो, उसको हम बोल देते हैं curve Surface Area. Simply curve Surface Area. इसमें अलग-अलग फॉर्मूलाज होते हैं कर्व Surface Area के और टोटल Surface Area के। अब एक और थोड़ा और जान लेते हैं कर्व Surface Area क्या है। देखिए बेसिकली ये देखिए एक मार्कर है मेरे पास। अगर इस मार्कर का हमने top part and bottom part को हटा लेते हैं तो हम बोलते हैं जो ये इतना सा एरिया है, जो बचा हुआ एरिया है, मतलब दिस वन एरिया, इसको हटाने के बाद ये जो अंदर का ये एरिया बचा है उसको हम सर्फ-, कर्व Surface Area बोलते हैं। और हर सॉलिड टर्म के अलग-अलग कर्व सरफेस एरियाज होते हैं, अलग-अलग फॉर्मुलाज होते हैं, उनके फॉर्मुलाज बेस हम क्या बोलते हैं, उनके कर्व Surface Area को डिस्कस करते हैं। तो हमें पता है ये सिलेंडर है, तो सिलेंडर का ये हमारा क्या होता है, इस चीज को हम बोल देते हैं उसकी हाइट, इस चीज को हम उसे क्या बोलते हैं, इसका रेडियस जो नीचे का पार्ट है। तो हमें सिंपली कर्व Surface Area हमारा अगर सिलेंडर की बात करें तो वो होता है टू पाई आर एच होता है, ठीक है। इसमें हम ना टॉप इंक्लूड करते हैं ना ही बॉटम इंक्लूड करते हैं। ये तो हमने बेसिकली एक सिलेंडर की फॉर्म में देख लिया। ऐसे ही हमारे सॉलिड का कोन का कर्व Surface Area. अब कोन में देखिए कोन है, कोन का अगर हम ये बॉटम पार्ट हटा दें तो ये जो ऊपर का पार्ट होता है वो हमारा होता है कर्व Surface Area. अगर हम टोटल इंक्लूड कर रहे हैं तो हो जाएगा हमारा टोटल Surface Area या फिर Surface Area, ठीक है। And the last term is, इसमें एक और टर्म होती है जो कि है Volume. तो Volume क्या होता है?
अगर Volume को जाने हम तो Volume होते हैं कैपेसिटी, हाउ मच कैपेसिटी, ठीक है, कितने कैपेसिटी। अब हमने एक जैसे कि सिंपली ले लेते हैं, एक फिर से सॉलिड ले लेते हैं, एक ये हमने ले लिया एक क्यूब, क्यूब शेप है। इसने बोला है इसके अंदर हम कुछ भरना चाह रहे हैं, क्यूबाइडल शेप हमारे पास कोई भी एक डिब्बा कह सकते हैं, कोई भी डिब्बा है और इसके अंदर हमने कुछ अपनी टॉफीज भर ली हैं इस तरह से। तो इसने बोला है कि कितनी टॉफीज इसमें टोटल कवर करेंगे, मतलब कितनी इसकी कैपेसिटी होगी, कैपेसिटी होगी, ठीक है। Surface Area में होता है हमारा आउटसाइड, आउटसाइड विल बी हमारा क्या होता है, Surface Area कह सकते हैं इसे, ठीक है, Surface Area. जो पर कैपेसिटी होती है, कैपेसिटी क्या होती है, कैपेसिटी मीन्स हम अंदर भर रहे हैं, इसके अंदर भर रहे हैं यानी ये इनसाइड एरिया, इनसाइड एरिया कह सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली Volume हमारा होता है how much capacity, how much capacity covered by this cube, and जो हमारा Surface Area होता है कि हाउ मच एरिया कवर्ड, कितना एरिया कवर्ड किया है इस सॉलिड ने। अगर इसको देखें तो कितना एरिया हमारा इसने कवर किया है। तो डिफरेंस समझ में आ गया होगा आपको, Surface Area एंड Volume है एंड कर्व सरफेस, ये तीनों टर्म्स हमारी इसमें यूज्ड होंगी। तो इसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन बेस करेंगे, जैसे जैसे हमारे क्वेश्चंस होंगे वैसे वैसे हम इसे करेंगे। अब इसमें जो टेंथ क्लास में एक मेन चीज और आई है वो है combination of solids. Combination of solids देखिए कैसे होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स। अब देखिए यहाँ सॉलिड्स क्यों लिखा हमने, जो भी सॉलिड्स फिगर मतलब थ्री डी फिगर्स होंगी जो हमारी टू डी वाले को तो कॉम्बिनेशन नहीं कह सकते सिंपली, पर जो हम कॉम्बिनेशन करेंगे थ्री डी फिगर्स का, उनको एज ए सॉलिड फिगर, जो हमारी सॉलिड फिगर होता है उनको कॉम्बिनेशन करेंगे, उसको कैसे करेंगे। देखिए जैसे कि आपको कहा गया है कि हमारे पास एक सिलेंडर है, ठीक है, ये कहा गया है हमारे पास एक क्या है, सिलेंडर है, ठीक है। अब इसके साथ हमने कॉम्बिनेशन किया, अब इसने बोला है कि हम इस सिलेंडर के ऊपर एक कोन लगा रहे हैं इस तरह से, ये कोन लगा दिया इसके ऊपर, ठीक है। अब बोला गया कि इसका, अब वो पूछेगा क्वेश्चन क्या पूछ सकता हो कि इस टोटल का क्या निकालिए, टोटल Surface Area निकालिए या तो, या तो Volume निकालिए, मतलब इस बेस पे हमारे कॉम्बिनेशन के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। इस तरह से हमारे क्वेश्चन। अब देखिए फिर से एक ले लेते हैं, ये हमारा क्या है, सिलेंडर अगेन, सिलेंडर के ऊपर इसने लगा दिया एक हमारा हेमिस्फीयर, दिस इज हेमिस्फीयर, आपको पता है ये हेमिस्फीयर होता है, ये हमने एक हेमिस्फीयर इस पे ऊपर लगा दिया, तो इसका टोटल, तो ये हमने कहा गया कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स। कॉम्बिनेशन मतलब एक के साथ दो को ज्वाइन करके कॉम्बिनेशन हो सकता है, उन उसके बेस पे हमारे क्वेश्चंस होंगे इसमें। ये तो सिलेंडर की बात होगी। अब देखिए पहले तो हमने सीखा था अलग अलग, अब देखिए हम सॉलिड को सॉलिड मतलब जैसे हमारे पास क्या है, एक रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का कॉम्बिनेशन हमने एक और रेक्टेंगल के साथ यहाँ कर दिया है, ठीक है। एक और रेक्टेंगल के साथ हम यहाँ कॉम्बिनेशन करते हैं और बोलते हैं कि इसका टोटल वो निकालिए, Surface Area निकालिए, या तो, या तो Surface Area निकालिए या तो क्या निकालिए, Volume निकालिए। तो दो का कॉम्बिनेशन क्या, तो कॉम्बिनेशन कैसे भी हो सकता है, या तो सेम, या तो सेम सेम सॉलिड का हो सकता है यानी क्यूबाइड क्यूबाइड का हो सकता है, या तो डिफरेंट, या तो क्यूबाइड के साथ Volume सिलेंडर लगा लीजिए या फिर कुछ भी लगा लीजिए, ठीक है? ये तो सेम सेम था। और जो हमने यहाँ किया था, देखिए यहाँ था जो सिलेंडर था, सिलेंडर के ऊपर हमने क्या लगा दिया, एक कोन लगा दिया। तो ये डिफरेंट सॉलिड्स का है, ये सेम सेम सॉलिड का, ये है डिफरेंट सॉलिड्स का, ठीक है। तो simply combination of a solids ये होता है। तो Introduction पार्ट में हमने सिंपली सीखा है कि Surface Area क्या होता है, कर्व Surface Area क्या होता है, Volume क्या, Volume क्या होता है, एंड कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स क्या होता है। इसके बेस पे हमारे सारे क्वेश्चंस आएँगे इस चैप्टर पे। और जो भी फॉर्मुलाज इसमें है वो भी, उसकी भी एक वीडियो बनाई गई है, उसको भी आप देख लीजिएगा। उसमें सारे फॉर्मुलाज डिस्कस किए गए हैं जो जो यूज होंगे इस, इस चैप्टर में, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए इसमें एक टर्म और है इसी चैप्टर में जो कि यूज होगी, तो एक टर्म और यूज होगी इसमें फ्रस्टम। तो देखिए स्टूडेंट फ्रस्टम क्या होता है बेसिकली, फ्रस्टम हमारा मिलके बना होता है कोन से। देखिए एक कोन देख लेते हैं, ये हमारा कोन, ये फ्रस्टम नई चीज है, बाकी सब तो आपने Surface Area वॉल्यूम्स पढ़े हुए हैं नाइन्थ क्लास में, पर टेंथ क्लास में आप पढ़ेंगे फ्रस्टम। देखिए ये कोन है, कोन को अगर हम इस तरह से काट लें, दिस वन काट लें, अब इसका सेक्शन बना लेते हैं। देखिए ऊपर का सेक्शन बनाएँगे तो क्या होगा, ऊपर का सेक्शन हमारा हो जाएगा ये, एंड नीचे का सेक्शन क्या हो जाएगा, दिस इज ओके। तो जो ये नीचे का पार्ट होता है ये, इसी को हम बोलते हैं फ्रस्टम। और इसके बेस पे बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे एनसीईआरटी में पूछे जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। देखिए जब हमने एक कोन को सेक्शन किया, यानी इसको इस तरह से काटा, ऊपर से काटा, तो ये दो सेक्शन में डिवाइड हो गया हमारा। ऊपर वाला पार्ट तो सिंपली एक कोन ही बना रहा है, पर नीचे वाला जो पार्ट होता है इस तरह का, जो इस तरह से लगा है बाल्टी जैसा, उसको हम बोलते हैं फ्रस्टम। तो इसके बेस पे इसके क्वेश्चंस होते हैं। तो ये टर्म एक नई टर्म है जो कि आपकी यूज हुई है टेंथ क्लास में। तो स्टूडेंट्स हम ये सब जितने भी Surface एरियाज है, वॉल्यूम्स है, कर्व Surface एरियाज है, कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड्स है, and last one is frustum, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज Introduction एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे। Okay students, thank you.